कुछ ऐसे टीप्स जो अपने फ्रेंड को इंप्रेस कर सकते हैं तो देखी कम्प्यूटर में वो जो ट्रिप्स है वो हम कमांड के थुरू बताएंगे डॉस के थुरू तो चलिए देखते हैं तो सब सिंपली सबसे पहले आप डॉस को ओपेन कीजिए डॉस को ओपेन करने के लिए बिंडूज प्लस आर की प्रेस कीजिए यह रन डेलाप बॉक्स आएगा और इसमें आप टाइप कीजिए cmd और इंटर प्रेस कर देंगे तो यह आपका डॉस ओपेन हो जाएगा बाइदे डिफाल्ट रूप से हमने कलर चेंज किया है आपके सिस्टम में ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा होगा फंट थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा होगा अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली यहां पर रैड क्लिक कीजिए इस टैटल बार पे और यहां पर देखिए परफोर्टीज है इस पे क्लिक करेंगे तो यहां से आप जो चाहें चूच कर सकते हैं ठीक है यह हमारा कॉलर्स है यह देख रहे हैं यह टेक्स का साइज है यहां से फंट ले सकते हैं बड़ा छोटा जितना भी करेंगे वह आपको यहां पर दिखाई देगा यह ओप्संस एं लार्ज मिडियम इसमाल जितने भी जैसे करना है आप यहां पर सकते हैं अगर डॉस के बारे में अच्छी तरह से जनना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब के प्लेइलिस्ट में जाएए MS-DOS के नाम से एक प्लेइलिस्ट होगी और उसके अंत्रगत बारीकी से अत्सिक सकते हैं ठीक है के बाद अगर आपको कंप्यूटर में notepad open करना है तो यहां पर simply notepad लिख कर enter की प्रेस कर दिजी को देखिये notepad आपका यहां से open हो गया ठीक है इस्टार्ट के बाद आप इस्पेस देखा लिखेंगे राइट डाबलू आर आई टी ए राइट और इंटरप्रेस करेंगे तो यह हमारा ओपन हो जाएगा वर्ट पैंट उसी तरह पेंट को ओपन करना है तो आप यहां पर सिंपली लिखेंगे अपर इस्पेस नहीं देना है इसी में पेंट लिख देना है तो देखिए हमारा पेंट ओपन हो जाएगा ठीक है उसी तरह आप यहां पर स्टार्ट लिख देंगे और उसके बाद से लिखेंगे विंडोज मीडिया प्लेयर आप समझ रहा है प्लेयर और इंटरप्रेस करना चाहएंगे तो आपका एमिस वार्ड ओपन हो जाएगा ठीक है उसी तरह आप कोई सारे हैं जैसे स्टार्ट एक्सल ओपन करना का चाहेंगे तो यह है न कमाल की ट्रिक जहांसे आप ओपन कर सकते हैं और सारे कमांड तने में देंगे आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं, तो दोस्तों ये कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट में जरू बताईएगा, क्या वाकही में ये अच्छा लगा, लगता है कि ये वीडियो आपके साथ उन फ्रेंड या फैमिली मेंबर को हेल्प कर सकता है, तो प्लीज उसको सेयर करें, और इस चैनल को ज